प्रॉफिट जनरेट करते हो। कैसे ये एंट्री कैसे बनी है, बिल्कुल सिंपल समझो। एंट्री की अप साइड में लाइन दिख रही है पतली सी, ये इस तरह से क्रॉस करेगी, ठीक है। लाइन यहाँ से इधर आती है फिर से इधर चली जाती है। जब ये क्रॉस करेगी तो अपन एंट्री बनाएंगे। अनचेक कर देंगे, ये अनचेक कर देंगे, ये रहने देंगे, बढ़ा देते हैं, ठीक है। उसके बाद एटीआर पीरियड चौदह है और एटीआर मल्टी जो है एस एल वन, ठीक है, बेस लाइन लेंथ है सिक्सटी, इसको अपन यहाँ पर बेरिश कैंडल बन रही है, रेड बन रही है, पुट खरीद लेते, लॉस हो जाता, ठीक है। तो सेटअप आपके पास रहे, अपने सेटअप का इंतजार करो, वेट करो, सेटअप बने तभी ट्रेड करो। भी बच गए। जैसे यहाँ पर फेक एंट्री है क्योंकि यहाँ पर ग्रीन है, ठीक है, यहाँ पर ये रेड जोन में है, ठीक है, तो यहाँ पर ये वाली एंट्री बनाओगे आप, मिली है आपको, यहाँ पर ये वाली एंट्री मिलती है पुट साइड की, ठीक है, यहाँ पर ये वाली एंट्री आपको पुट साइड की मिली है, यहाँ पर देखो क्लियर कट। तो आप इसमें देखोगे कि बड़े-बड़े प्रॉफिट आपको इसमें देखने को मिलेंगे, ठीक है। गाइज आज की इस वीडियो में जो अपन strategy डिस्कस कर रहे हैं बिल्कुल सम, सिंपल समझिए। यहाँ पर देखो जैसे यहाँ पर अपनी एंट्री बनती है और ये वाला प्रॉफिट जनरेट करते हो, कैसे ये एंट्री कैसे बनी है, बिल्कुल सिंपल समझो। एंट्री कंडीशन, एक तो आपको यहाँ पर लाइन दिख रही है, ठीक है, ये वाली लाइन इस तरह से इसको क्रॉस करेगी और यहाँ पर कोई बुलिश कैंडल बनेगी, ठीक है। दूसरी कंडीशन, यहाँ पर जैसे बुलिश कैंडल बनेगी अपन एंट्री बना लेंगे। अगर पुट साइड का ट्रेड लेना है तो यहाँ पर देखो आपको रेड कलर की अप साइड में लाइन दिख रही है पतली सी, ये इस तरह से क्रॉस करेगी, ठीक है। और कॉल की एंट्री के लिए ये देखिए ये नीले कलर में लाइन रहनी चाहिए और ये हरी वाली लाइन इस तरह से इसको क्रॉस करे, बुलिश कैंडल बने तो अपन कॉल साइड की एंट्री प्लान करते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो पुट साइड की एंट्री के लिए यहाँ पर देखो जैसे ये रेड लाइन इधर क्रॉस करती है और ये वाला एरिया आपका रेड हो जाना चाहिए, ये जो ब्लू कलर में चल रही है ये रेड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो जैसे इस तरीके से यहाँ पर रेड हो गया, लेकिन ये वाली लाइन जो दिख रही है आपको इसने क्रॉस नहीं किया, तो यहाँ पर अपन एंट्री नहीं बनाएंगे क्योंकि ये वाली लाइन यहाँ से इधर आती है फिर से इधर चली जाती है। जब ये क्रॉस करेगी तो अपन एंट्री बनाएंगे। जैसे यहाँ पर देखिए क्रॉस हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो उसके बाद इसके साथ में एक इंडिकेटर और ऐड करेंगे, ठीक है, एक इंडिकेटर और ऐड करेंगे, इसकी सेटिंग भी करेंगे तभी आप समझ पाओगे अच्छे से। यहाँ पर देखो, यहाँ पर सर्च करते हैं, कंप्लीट समझते हैं, सेटअप तैयार करते हैं, ध्यान से देखना, कंप्लीट वॉच करना। यहाँ से इसको हटा देते हैं। पहले देखिए जो इंडिकेटर अभी लगा हुआ है, ठीक है, इसको लगाएंगे, उसके बाद दो इंडिकेटर का यूज़ करना है, ठीक है, एस एस एल हाइब्रिड ये आप लिखोगे, ठीक है, स्पेलिंग ध्यान से देख लेना। ये अपन ने लिखा, अपने सामने ये वाला इंडिकेटर आता है, इस पर अपन क्लिक करेंगे, ये वाला लग जाएगा, ठीक है, ये लग गया इंडिकेटर। अब यहाँ पर देखिए इसकी सेटिंग पर टच करेंगे, ठीक है, इसकी सेटिंग पर टच करते हैं, यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर इसको अनचेक कर देंगे, ये अनचेक कर देंगे, ये रहने देंगे, ये हटा देंगे, ठीक है। सेटिंग ध्यान से देखना क्योंकि सिर्फ इंडिकेटर लगाने से अगर पैसा बनता तो इंडिकेटर मार्केट में बहुत सारे हैं, हर कोई लगा लेता, उसकी सेटिंग ज़रूरी होती है। यहाँ देखो ये रहने देंगे, ये रहने देंगे।
उसके बाद थोड़ा सा और नीचे आएंगे अपन गाइस, ठीक है। ये सेटिंग ध्यान से देख लीजिए एक बार बस। उसके बाद यहाँ से इसको अनचेक कर देंगे और यहाँ पर देखो एटीआर है, ठीक है, और यहाँ इसका कलर आपको कुछ भी नहीं दिख रहा तो इसका कलर ग्रीन कर देते हैं और इसकी जो ओपेसिटी है वो बढ़ा देते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ एटीआर माइनस है, इसका रेड कलर कर देंगे और यहाँ पर इसकी ओपेसिटी बढ़ा देंगे, हंड्रेड कर देंगे। अच्छा, यहाँ ध्यान रखना, यहाँ थोड़ी मिस्टेक हुई है, ये एटीआर प्लस वाला है, इसकी, इसका जो कलर है ये रेड करेंगे, ठीक है, और यहाँ पर जो ये है नीचे वाला माइनस एटीआर, इसका ग्रीन करेंगे, ठीक है। ये जो आपको यहाँ पर लाइन दिख रही है ना, ध्यान से देख लेना। उसके बाद जो है यहाँ थोड़ा नीचे आएंगे और इसको यहाँ पर अनचेक कर देंगे, ठीक है, इसको हटा देंगे। हटाने के बाद थोड़ा सा और नीचे आएंगे और यहाँ से इसको भी अनचेक कर देंगे और उसके बाद इनपुट के सेक्शन पर अभी टच करना है, ठीक है। इनपुट के सेक्शन पर यहाँ पर देख लो एटीआर पीरियड चौदह है और एटीआर मल्टी जो है वन है, लेकिन आपको यहाँ एस एस एल वन, ठीक है, बेस लाइन लेंथ है सिक्सटी, इसको अपन यहाँ पर फोर्टी कर देंगे, ठीक है, चालीस। उसके बाद यहाँ से कर देते हैं ओके। तो ये सेटअप आपका तैयार हो गया है। इसका बेसिक मतलब समझ लीजिए। उसके बाद एक इंडिकेटर और ऐड करेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखो ये नीले कलर में लाइन रहेगी इस तरीके से, यहाँ पर देखो जैसे ये है ना नीले कलर में, तो जब ये नीले कलर में रहेगी तो बुलिश ट्रेंड यानी कॉल साइड की एंट्री लेनी है। यहाँ पर देखो जैसे ये कॉल साइड में, ठीक है, और ये जो हरे कलर में लाइन है ये वाली एटीआर वाली, ठीक है, इसके बाद ये क्रॉस कर जाएगी। यहाँ पर क्रॉस कर गई, जैसे क्रॉस करती है यहाँ आपकी एंट्री पिछली कैंडल पर एसएल, ठीक है, और ये वाला प्रॉफिट, ठीक, क्लियर समझ में आया। उसके बाद देखो डाउन साइड की एंट्री अगर लेनी है तो ये रेड होनी चाहिए। अब यहाँ पर ये एक कंडीशन कंप्लीट हो गई, लेकिन ये वाली लाइन आप ध्यान से देखो यहाँ पर आई है, उसके बाद अप साइड चली गई है, इसने क्रॉस नहीं किया। तो यहाँ पर देखो अगर बिना सेटअप के ट्रेड करते कई लोग तो यहाँ पर देखते बेरिश कैंडल बन रही है, रेड बन रही है, पुट खरीद लेते, लॉस हो जाता, ठीक है। तो सेटअप आपके पास रहे, अपने सेटअप का इंतजार करो, वेट करो, सेटअप बने तभी ट्रेड करो। एक इंडिकेटर और ऐड करते हैं, ठीक है, क्लियर कट समझो। तो इंतजार करना सीख लीजिए, जबरदस्ती ट्रेड मत कीजिए मार्केट में, तो आपका पैसा बनेगा। देखो इसके रूल के साथ चलोगे तो पैसा बनेगा, रूल अभी आपको बताएंगे। यहाँ पर देखो ये जैसे फेक एंट्री है, ठीक है, यहाँ पर देखो ये क्रॉस हुआ, यहाँ पर ये वाली एंट्री आपकी बनती है और ये वाला प्रॉफिट आप जनरेट करते हो, ठीक है। यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा, जैसे यहाँ पर आपकी एंट्री बनेगी, यहाँ आपका स्टॉप लॉस है, उसके बाद ये प्रॉफिट इसी में चलता है, ठीक है। यहाँ पर एक एंट्री और मिलती है, तो कंप्लीट समझते चलो। उसके बाद एक इंडिकेटर और ऐड कर लेते हैं। यहाँ से देखो इंडिकेटर के सेक्शन पर अपन क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर लिखेंगे डॉन चियान, ठीक है, डॉन चियान ट्रेंड रिबन, ठीक है, डॉन चियान ट्रेंड रिबन, ये वाला इंडिकेटर आता है, इस पर क्लिक करेंगे तो ये लग जाएगा। इसका बेसिक मतलब सिंपल है, यहाँ पर देख लो, ये ग्रीन है तो बुलिश है, जैसे ये वाली एंट्री अपन ने प्लान की, ठीक है। ये अगर ये रेड है, ठीक है, तो बेरिश है, यानी पुट साइड की एंट्री लेनी है। अब यहाँ पर देख लो, इससे भी बच गए, जैसे यहाँ पर फेक एंट्री है क्योंकि यहाँ पर ग्रीन है, ठीक है, यहाँ पर ये रेड जोन में है, ठीक है, तो यहाँ पर ये वाली एंट्री बनाओगे आप, ठीक है, ये एंट्री आपकी बनेगी। लेकिन यहाँ ध्यान रखना एडीएक्स का, एडीएक्स जो है आपका 20 प्लस रहे तब एंट्री लेनी होती है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर फेक सिग्नल है, यहाँ पर फेक सिग्नल है ये, ठीक है, यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर पुट की एंट्री अगर अपन लेंगे तो छोटा प्रॉफिट मिलेगा, अगर नहीं मिलेगा तो कोस्ट टू कोस्ट एग्जिट करेंगे। चलिए मान लेते हैं एसएल भी हो जाता है तो भी कोई बात नहीं है, स्टॉप लॉस होगा तो छोटा होगा, टारगेट बड़े मिलते हैं, ठीक है। उसके बाद और देखते हैं यहाँ पर गाइस बैक करके, और यहाँ पर देख लो जैसे ये एंट्री मिली है आपको, यहाँ पर ये वाली एंट्री मिलती है पुट साइड की, ठीक है, यहाँ पर ये वाली एंट्री आपको पुट साइड की मिली है, यहाँ पर देखो क्लियर कट। बस रेंज बाउंड मार्केट में आपको बचना है, इसलिए इसलिए रेंज बाउंड मार्केट से बचने के लिए एडीएक्स का यूज़ करके आप ट्रेंड की मजबूती को देख सकते हैं। जब ट्रेंड मजबूत रहेगा तो आप इसमें देखोगे कि बड़े-बड़े प्रॉफिट आपको इसमें देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये आपने देखा, उम्मीद है ये सेटअप आपको समझ में आया होगा। अब इसका रूल लिखिए और बारीकियां समझिए, लेकिन उससे पहले आप जो है गाइज अगर telegram से जुड़ना है तो telegram का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, सिर्फ वहीं से जुड़ना, क्योंकि अपने नाम से telegram पर फेक चैनल बहुत हैं, उनसे बच के रहना, वो स्कैमर है, ठीक है। अब ध्यान से समझ लो इसका रूल क्या है। इस सेटअप पर अगर ट्रेड करना है तो 70 ट्रेड आप पेपर ट्रेड कीजिए वन लॉट से, ये रूल है। इस रूल के बिना ट्रेड मत करना, नहीं तो आप इस सेटअप में ट्रैप हो जाओगे, ठीक है। उम्मीद है ये सेटअप आप समझ गए होंगे। छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी, जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई सवाल है, कोई सुझाव है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।